तो गाइज़ अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और गाइज़ अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए गाइज़ और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए गाइज़ वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको नेटवर्क प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले तो आप सभी लोग अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करिए। तो रिस्टार्ट करने के बाद कभी-कभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, तो एक बार रिस्टार्ट करके ज़रूर देखिएगा। और अगर आप रिस्टार्ट नहीं करना चाहते हैं तो आप अपने फ़ोन को पावर ऑफ करके उसको ऑन करके देखिए। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में जो सिम है उसको आपको बाहर निकालना है, अपने फ़ोन से बाहर निकालना है एक बार, और फिर से अच्छे से आपको फिट करना है, यानी कि लगा के देखना है। तो कभी-कभी इस तरीके से जो है सिम कार्ड में भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो आप उसको बाहर निकालिए और दोबारा से अपने फ़ोन में लगा के देखिए, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और अगर गाइज़ ये जो दोनों तरीके हैं वो वर्क नहीं करता है तो आपको क्या करना है, अब आपको अपने फ़ोन में फ़्लाइट मोड को जो है इनेबल कर देनी है। तो फ़्लाइट मोड को इनेबल करने के बाद आप उसको फिर से डिसेबल करिए तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। और अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे फिर भी नेटवर्क नहीं आता है तो ऐसे में आपको क्या करनी है, ऐसे में आपको अपने फ़ोन में एक सेटिंग करना होगा। तो सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा एप्लीकेशन करके, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको मैनेज ऐप्स पे जाना है और यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से सर्च बार दिखेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिम लिख के सर्च करना है। तो सिम लिख के आप यहाँ इस तरीके से सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा सिम एक्टिवेशन सर्विस करके, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। स्टोरेज पे जाना है, आपको इसका डाटा क्लियर कर लेनी है। अब डाटा क्लियर करने के बाद गाइज आपके फ़ोन में हंड्रेड परसेंट वर्क करने लगेगा। और अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप सभी लोग मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं आपको उसका सॉल्यूशन बता दूंगा। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।